चली सो बात करने वाले हैं सीमन्स कंपनी के बारे में Q2 के रिजल्ट डिकलेर हो चुके हैं और नतीजों के इंदर इस बार कितना रुजान देखने को मिला है यह जो नतीजे निकल कर आए है यह जोलाई अगस्त और सेप्टेमबर की जो भी परफॉर्मेंस कंपनी की है वो अ उनको तो 8 रुपे परती शेयर के हसाब से डिविडेंट का लाग मिलेगा ही और जो लोग नई खरीदारी इस कंपनी के इंदर करते हुए नही नज़राइंगे रिकॉर्ड डेट से पहले इस कंपनी के इंदर करीदे ला मिलने वाला है तो दोस्तो नतीज़े जानने से पह अच्छले काफी दिनों से लगातार ग्रोथ कर रहा है यहाँ पर बात की जाए इस कंपनी के सेगमेंट के बारे में तो यह कंपनी एनरजी सेगमेंट के इंदर लगबग 40% revenue जनरेट करती हुने जरा रही है इसी तरीके से smart infrastructure सेगमेंट के इंदर 28% का revenue यह कंपनी जनरेट करत हैं तो लगबग 4% का revenue यह कंपनी महां से भी जनरेट करती हुने जराती है तो पिछले एक साल से तो बिलकुल भी मौका नहीं दिया है लगातार कंपनी के बिजनिस के अंदर हम लोग को तेजी दिखनी को बली अब देखिए यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूं कि यह जो टोटल इंकम से लगबग 4358 करोड के असपास निकल कर आई है present quarter में और अगर पिछले वाला quarter देखें तो 2984 करोड के असपास यह value निकल कर आई थी तो quarter on quarter basis से इसके अंदर तेजी दिखने को मिल रही है और अगर पिछले साल का data देखें तो लगबग 3609 करोड के असपास कमपनी की total income निकल कर आई थी तो quarter on quarter basis भी कमपनी की total income बढ़ते हो निकल कर आई थी और year on year basis पे भी कमपनी की total income के अंदर बढ़ा देखने को मिल रही है अब बात करते हैं कमपनी के खर्चों के बारे में तो 3936 करोड के आसपास निकल कर आई हैं present quarter में और अगर पिछले वा 160 करोड थे तो वहाँ से भी इसके इंदर बढ़ा देखने को मिल रहे कंपणी के जो खर्चे हैं वो अवराल quarter on quarter basis साती में year on year basis पे बढ़ते हूं नज़रा रहे अब देखे हैं यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूं कि कंपणी की जो profit before tax है लगभग 422 करोड के आसपास निकल कर आया है और अगर पिछले वाला quarter देखें तो 195 करोड था quarter on quarter basis पे बढ़त देखने को मिल रहे है और अगर पिछले साल की बात करते हैं तो 449 करोड के आसपास यह value निकल कर आया थी तो year on year basis जिब देखने को मिल रहे है लेकिन quarter on quarter basis पे बढ़त देखने को मिल रहे है इसी तरीके से बात करते हैं company के profit के बारे में तो profit for the period 321 करोड के आसपास निकल कर आया है present quarter में और अगर पिछले वाला quarter देखें तो 138 करोड था तो 138 करोड के काबले 321 करोड यानि के quarter on quarter basis पे company का मुनाफ़ा बढ़ता हुआ नज़रा रहा है और अगर बात की जाए पिछले साल की तो 330 करोड के आसपास ये value निकल कर आई थी महां से इसके अंदर हलकी गिरावट भी देखने को मिल रहे है तो quarter on quarter basis पे मजबूत ही लेकिन year on year basis पे कमपनी का मुनाफ़ा गिरता हुआ नज़रा रहा है अब देखें अगर earning पर share की बात की जाए तो quarter on quarter basis पे इसके अंदर बढ़ा देखने को मिल रहे है लेकिन year basis पे इसके अंदर dip देखने को बिल रही है अब देखे बात करेंगे शेयर प्राइस की तो 2266 रुपे के आसपास ये स्टॉक इससे मैं कारोबार करता हूं ज़रा रहा है आपको बताना चाहूं कि लोंग टरम के साब से बहतरी इन कंपणी मानी जाती है पिछले 6 मैंने में 12% का मूमेंट देखने को मिला एक पास साल की बात करें तो 66% की तीज़े देखने को मिली पास साल की बात करें तो पैसा 20कंपनी करते हैं और अगर लोंग टम की बात करें तो भी ये शेयर लगातार उपर की तरफ मूह कुरता हूं ज़रा रहा है ग्लोबल टेक्टनोजी कंपनी है लगातार बिजनिस के अंदर जिस तरह की हलचल अब तक दिखने को मिली आगे भी उम्मीद गर के यही चल सकते हैं कि कहने की बिजनिस इस कंपनी का ग्रोथ करता हूँ नजर आए तो करंट लेवल बिखरदारी कर सकते हैं बशरते आपको नीचे के लेवल पहले से ही ध्यान रखके चलने पड़ेंगे यह आपके मोबाइल प्मिल्स के तैंक यू सो मच फॉचिंग